नमस्कार, Futures Express में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं सुमित और हफ्ते का पहला कारोबारी सत्र भारतीय बाजारों में वैसे तो आज शुरुआत ठीक ठाक हुई थी, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा सा हायर लेवल्स हिट होने के बाद रेंज के अंदर इंडेक्स कामकाज करता हुआ आपको दिखाई पड़ेगा। निफ्टी बाईस तेईस अंक ऊपर है, बाईस हज़ार चार सौ दो का स्तर यहाँ पर है। रिकॉर्ड स्तर आज ही निफ्टी ने अपने नए बनाए हैं। ब्रॉडर markets के अंदर थोड़ा सा आज आपको लैकलस्टर कामकाज दिखाई पड़ेगा, लेकिन फ्रंट लाइन इंडेक्स के अंदर हाँ जरूर हरा निशान है। मिड कैप इंडेक्स एक चौथाई फीसदी ऊपर कामकाज करते हुए और करीब उनचास हज़ार दो सौ चौंसठ का स्तर यहाँ पर है। स्मॉल कैप इंडेक्स भी लेकर आइए, वहाँ किस तरह की स्थितियाँ देखने को मिल रही है। स्मॉल कैप इंडेक्स में भी कोई आ, आ, जिस तरह की स्ट्रेंथ है वो वहाँ बरकरार नहीं है, इसलिए कैश market के शेयरों में आधा परसेंट के आसपास बिकवाली आपको दिखाई पड़ेगी। स्मॉल कैप नीचे है, निफ्टी बैंक फ्लैट है, तो बाजार फ्लैट साइड पर है। मिड कैप और front line index flat to positive bias है, लेकिन स्मॉल कैप प्रेशर में है, इसीलिए एडवांस डिक्लाइन में 1500 शेयर बिकवाली में है और करीब करीब 800 शेयर तेजी में है। तो डिक्लाइन ज़्यादा इसीलिए आपको दिखाई पड़ रहा है कि स्मॉल कैप के अंदर प्रेशर है, मिड कैप आधा परसेंट ऊपर है। बीपीसीएल करीब 20 अंकों का कंट्रीब्यूशन ये दे रहा है, रिलायंस 18 अंकों का कंट्रीब्यूशन दे रहा है, एनटीपीसी और पावर, पूरा पावर स्पेस आज वैसे भी तेजी में है, नए साल के ऊपरी स्तरों पर है। तो एनटीपीसी और पावर ग्रिड करीब करीब 15 अंकों का कंट्रीब्यूशन यहाँ से आ रहा है। L and T Infotech Mindtree pressure में नौ अंकों का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन, आईटीसी आठ अंक नीचे नेगेटिव कंट्रीब्यूशन, टाटा स्टील और एमएनएम करीब करीब ग्यारह अंकों का नेगेटिव कंट्रीब्यूशन यहाँ से आता हुआ दिखाई पड़ रहा था। थोड़ा बहुत प्रेशर डाइवर्सिफाइड स्पेस से आईटी, एफएमसीजी, स्टील और ऑटो चारों के चारों थोड़ा बहुत प्रेशर दे रहे हैं, लेकिन अदरवाइज markets के अंदर स्ट्रेंथ बरकरार है। आ, हमारे साथ आशीष बहेती जी मौजूद हैं, जिनसे हम बातचीत करेंगे markets को लेकर भी, साथ ही साथ इंडिविजुअल Stocks पर भी बातचीत होगी और एक सस्ता ऑप्शन आशीष जी से हम आइडेंटिफाई करवाएंगे। लेकिन आशीष सर से बातचीत करने से पहले कुछ जो ऑप्शंस के नंबर है वो आपकी स्क्रीन पर, स्पेशली बाईस हज़ार चार सौ, बाईस हज़ार पाँच सौ पे थोड़ी बहुत कॉल राइटिंग आपको दिखाई पड़ेगी, बाईस हज़ार छः सौ पे कॉल राइटर्स हैं, नीचे बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार दो सौ और बाईस हज़ार एक सौ के आसपास आपको पुट राइटर्स राइटिंग करते हुए आपको दिखाई पड़ेंगे। मेजरली बाईस हज़ार तीन सौ, बाईस हज़ार चार सौ इन जोन्स को आप ध्यान रखिएगा कि एक range bound trade so far markets में दिख रहा है। निफ्टी बैंक आज एक स्पाइक भी आया था थोड़ी देर पहले, तो करीब सैंतालीस तीन सौ, सैंतालीस चार सौ, सैंतालीस पाँच सौ के आसपास राइटिंग है और नीचे छियालीस तीन सौ पे अच्छी खासी राइटिंग है और साथ ही साथ छियालीस दो सौ, सैंतालीस दो सौ और सैंतालीस हज़ार के जोन्स में आपको पुट राइटर्स दिखाई पड़ेंगे। हीट मैप की सिचुएशन थोड़ी बुलिश साइड पर, तिहत्तर लॉन्ग, इंटरेस्टिंग है। f&o में आपको हीट मैप बुलिश दिख रहा है और स्मॉल कैप में हीट मैप बियरिश है, तो ये दोनों के कैश market में बिकवाली है, f&o में खरीदारी है। लॉन्ग साइड पर तिहत्तर शेयर हैं, बाईस शॉर्ट कवरिंग में है, अड़सठ शॉर्ट्स में है और करीब करीब उन्नीस शेयर ऐसे हैं जो कि अनवाइंडिंग के साथ कामकाज कर रहे हैं। कहाँ लॉन्ग है? लॉन्ग बन रहा है बीएचईएल में, आज का स्टार परफॉर्मर है, साढ़े तेरह परसेंट तेजी, एनटीपीसी साढ़े चार परसेंट ऊपर, टाटा कम्युनिकेशन अपने नए हाइस पर, टाटा पावर साढ़े तीन परसेंट ऊपर और अरबिंदो फार्मा साढ़े तीन परसेंट ऊपर।
बीपीसीएल तीन परसेंट की तेजी, बलरामपुर चीनी ढाई परसेंट ऊपर, आईओसी दो परसेंट ऊपर, बजाज ऑटो दो परसेंट ऊपर और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड करीब करीब दो परसेंट का उछाल यहाँ पर भी आपको आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा कुछ और शेयरों में शॉर्ट बिल्डअप है जेएसडब्ल्यू स्टील में ढाई परसेंट नीचे, एमसीएक्स करीब ढाई परसेंट नीचे, एसबीआई लाइफ दो परसेंट नीचे, आइशर मोटर दो परसेंट नीचे, एम्फोसिस करीब करीब दो परसेंट नीचे, जी एंटरटेनमेंट में अनवाइंडिंग है डेढ़ परसेंट बिकवाली, जेके सीमेंट डेढ़ परसेंट नीचे, जे बंधन बैंक, श्रीराम फाइनेंस, डालमिया भारत एक परसेंट के आसपास की बिकवाली यहाँ पर आते हुए दिखाई पड़ रही है। तो ओवरऑल markets के अंदर जो अपमूव है वो पावर स्पेस में और सेलेक्टिव स्टॉक स्पेसिफिक जहाँ पर कामकाज होता हुआ दिखाई पड़ेगा। आशीष सर से अब बातचीत कर लेते हैं। आशीष जी नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में। markets में स्ट्रेंथ नहीं है लेकिन कोई भी फॉल को गिव अप नहीं होने दे रहा है। आज टाटा, आज निफ्टी बैंक टूटा भी तो वहां से वापस पुल बैक आ गया। सो, ये रेंज बाउंड ट्रेड ही माने हम, इंडेक्स स्पेसिफिक, स्टॉक स्पेसिफिक, या बायस वही है, फॉल में खरीदारी करें, बाय ऑन डिप्स रहे?
जी गुड आफ्टरनून सुमित जी। सुमित जी थोड़ा सा market में तो डाइवर्जेंस क्लियरली देखने मिल रहा है। निफ्टी में जहां स्ट्रेंथ है, बैंक निफ्टी में अभी भी वैसी स्ट्रेंथ नहीं देखने मिल रही है। बैंक निफ्टी में लास्ट वीक एक दिन मोमेंटम बना था, लेकिन उसके बाद आज भी अगर आप देखेंगे सुबह से काफी फ्लैटिश ट्रेड हो रहा है। और बैंक निफ्टी की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ आप क्लियरली देख सकते हो कि कोई एक क्लियर विजिबिलिटी नहीं आ रही है। एचडीएफसी अभी भी एकदम फ्लैटिश ट्रेड ट्रेड कर रहा है और एसबीआई में भी एक फ्लैट ट्रेड है, तो कोई लीड नहीं ले पा रहा है। वहीं अगर मैं निफ्टी की बात करूं तो निफ्टी में सुमित जी एक सेक्टर रोटेशन क्लियरली देखने मिल रहा है और कोई ना कोई एक ना एक टॉर्च बेयरर बनकर सामने आ रहा है। हमने देखा रिलायंस में एक मोमेंटम बना था, IT में बना, आज फार्मा कंट्रीब्यूट कर रहा है। तो निफ्टी में कोई ना कोई टॉर्च बेयरर बनकर आ रहा है और हमारी सलाह वही है कि निफ्टी में कोई भी डिप आए तो उसमें खरीदारी की जा सकती है और थोड़ा सा बड़ा टारगेट के लिए निफ्टी में पोजीशन बनाए। अब हमारे जो टारगेट्स है वो बाईस हजार आठ सौ के टारगेट के लिए हम निफ्टी में खरीदारी की सलाह दे रहे हैं और जो स्टॉप लॉस इसमें मेंटेन करना है आप निफ्टी में वो बाईस हजार दो सौ पचास का एक एसएल मेंटेन करें पोजिशनली। हमें लग रहा है कि निफ्टी में यहाँ से बड़ा मोमेंटम देखने मिल सकता है। बैंक निफ्टी में अभी भी वैसा कन्विक्शन नहीं आ रहा है डिस्पाइट फ्राइडे का जो मूव था उसके बाद भी। हमें लगता है कि एचडीएफसी का कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा जरूरी है या एक एक आईसीआईसीआई के साथ एचडीएफसी में मोमेंटम आएगा तभी इसमें एक प्ले देखने मिलेगा। तो बैंक निफ्टी में अभी थोड़ा सा अवॉइड ट्रेड है, लेकिन निफ्टी में जरूर खरीदारी की सलाह रहेगी हमारी।
तो बैंक निफ्टी को आप अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन निफ्टी में खरीदारी की वजह है, वजह भी बताई आशीष जी ने, क्योंकि टॉर्च बेयरर बदल रहे हैं, कभी रिलायंस, कभी आईटी, कभी आईटीसी, ये सब पार्टिसिपेट कर रहे हैं, लेकिन निफ्टी के केस में, निफ्टी बैंक में पूरी तरह से पार्टिसिपेशन नहीं आ रहा, इसलिए भी आप उसको अभी के लिए अवॉइड कर सकते हैं। आशीष सर, अब इंडिविजुअल Stocks कहाँ पर आप लॉन्ग हो, कहाँ पर शॉर्ट?
जी सुमित जी, पहला जो स्टॉक है वो ऑब्वियसली पावर सेक्टर से रहेगा क्योंकि सेक्टर ऑफ द डे यही बना हुआ है और जिस हिसाब से मोमेंटम स्ट्रॉन्ग बना हुआ है तो पावर ग्रिड काफी अच्छा लग रहा है, फ्रेश ब्रेकआउट है और जिस हिसाब से इसने अभी रिसेंट सारे हाइज को निकाला है, हमें लग रहा है अब ये वेल प्लेस्ड है तीन सौ पाँच और तीन सौ नौ तक के लेवल्स दिखाने के लिए, तो खरीदारी की सलाह है तीन सौ पाँच के टारगेट्स के लिए। जो इसमें स्टॉप लॉस मेंटेन करना है सुमित जी, वो टू हंड्रेड एंड एटी एट का एक एसएल मेंटेन करे, ये कैश के लेवल है। सुमित जी, दूसरा जो स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है वो एल एन टी फाइनेंस का। ये स्टॉक भी एक टाइट रेंज कंसोलिडेशन कर रहा है और हमें लग रहा है कि अब एन बी एफ सीज जो कि थोड़ा सा लैकलस्टर्स थे उनमें एक बाइंग इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। अगर आप बजाज फाइनेंस भी देखेंगे तो ये ह्यूज गिरावट वाला स्टॉक था, आज इसमें भी थोड़ी सी गिरावट थमती हुई देखने मिल रही है, बट हम इस, इस सेक्टर में स्ट्रेंथ में प्ले करना चाहेंगे तो एल एन टी फाइनेंस में खरीदारी की सलाह रहेगी। स्टॉक अपने ट्वेंटी डेमा के ऊपर आज निकला है वापस और हमें लग रहा है वेल प्लेस्ड है ये अपने रिसेंट हाइस को निकालने के लिए, तो इसमें पोजीशन बनाई जा सकती है। जो स्टॉप लॉस में मेंटेन करना, करना है वो 170 का एक एसएल मेंटेन करे एंड 179 के टारगेट के लिए इसमें खरीदारी की जा सकती है। सुमित जी, जो तीसरा स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है वो है बीईएल का। ये भी एक फ्रेश ब्रेकआउट है, सात आठ दिनों का रेंज कंसोलिडेशन किया है इसने और अब वापस इसमें मोमेंटम पिकअप हो रहा है, तो 222 के टारगेट के लिए बीईएल में खरीदारी की सलाह रहेगी। इसमें भी जो स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वो 205 का एक एसएल मेंटेन करना है।
हम्म तो तीन नाम जिसमें दो पीएसयू, पावर ग्रिड और बीईएल, इन दोनों पे आप दांव लगा सकते हैं। बीईएल 210 के आसपास अभी कामकाज कर रहा है, इसमें एक अच्छे अपसाइड रहेंगे। पावर ग्रिड 305, 309, 288 का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर मेंटेन करेंगे। एल एन टी फाइनेंस होल्डिंग दूसरा नाम है, करीब 179 के टारगेट्स के लिए 170 के स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे। और तीसरा नाम रहेगा बीईएल, जिसके ऊपर आप बेट कर सकते हैं। और आशीष जी को लगता है कि यहाँ पर भी एक अच्छे अपसाइड के लिए इसको आप देख सकते हैं। 205 के आसपास एक स्टॉप लॉस आके आप इसको भी लॉन्ग साइड पे देख सकते हैं। 222 का इसमें टारगेट रहेगा। आ, आगे भी हम आशीष जी से बातचीत करेंगे, लेकिन अब हमारे साथ एक और खास मेहमान मौजूद हैं। कॉर्पोरेट स्कैन में आज हम बातचीत करेंगे मारुति की मैनेजमेंट से। फरवरी में मारुति के बिक्री के आंकड़े शानदार रहे हैं। फरवरी में कंपनी की कुल बिक्री करीब 15 परसेंट बढ़ के एक लाख सत्तानवे हज़ार यूनिट रही है। एक्सपोर्ट में शानदार अड़सठ परसेंट की ग्रोथ रही है। ऑटो बिक्री के आंकड़ों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं कंपनी के senior executive officer Shashank Srivastava sir. Shashank sir नमस्कार, स्वागत है कार्यक्रम में। पहले तो वॉल्यूम ग्रोथ जो पैसेंजर व्हीकल स्पेस में रही है वो कैसी रही है इस महीने के दौरान, और एक्सपोर्ट्स का जो ट्रेंड है उसको हम कैसे रीड करें?
जी, तो सबसे पहले मैं फरवरी का आपको आंकड़े पेश करता हूँ। वो ये है कि तीन लाख तिहत्तर हजार इंडस्ट्री में पैसेंजर व्हीकल्स बिकी और उसका मुवाजना आप गुज़िश्ता माली साल से करें बाईस तेईस से, तो उधर तीन लाख पैंतीस हजार गाड़ी बिकी थी। तो इस तरह से इधर इजाफा जो है वो ग्यारह आशारिया तीन फीसद का हुआ है फरवरी में होलसेल में। और मारुति सुजुकी के लिए भी अच्छा इजाफा हुआ, करीब नौ फीसद का, एक लाख साठ हजार तीन सौ गाड़ी एज कंपेयर्ड विद एक लाख सैतालीस हजार गाड़ी पिछले साल। तो अच्छा महीना रहा, आज तक का ये सबसे अच्छा फरवरी रहा और थर्ड हाईएस्ट मंथ एवर। तो होलसेल के लिहाज से बहुत अच्छा महीना था फरवरी का। लेकिन अगर आप रिटेल की तरफ अगर आप नजर डालें तो वहाँ रिटेल करीब चालीस हजार कम हुआ है होलसेल से, करीब तीन लाख पैंतीस हजार के लगभग रिटेल हुआ है। लिहाजा ये जो स्टॉक है चालीस हजार से बड़ा इंडस्ट्री में, और इंडस्ट्री के स्टॉक अब ये, ये, ये इम्कान है कि तीन लाख के ऊपर जा चुका है, और चूँकि ये तीन लाख के ऊपर जा चुका है, इसलिए अब ये आगे आने वाले वक्त में, जो आपने प्रश्न किया, आगे आने वाले वक्त में होलसेल और रिटेल, उस होलसेल मशरूत रहेगा रिटेल के ऊपर, और रिटेल के जो आसार अगले महीने के हैं वो थोड़े कम हैं, और उसकी बुनियादी वजह ये है कि एक तो एक इनऑस्पिशियस पीरियड है जिसको होलाष्टक का पीरियड बोलते हैं, सत्रह से छब्बीस मार्च का, और जो अभी इंडिकेशंस हैं इंक्वायरी लेवल के और, और, और बुकिंग लेवल के, जहाँ पे इजाफा हमने सिर्फ एक फीसद का देखा है फरवरी में, तो वो उससे ऐसा लग रहा है कि शायद रिटेल मार्च में उतना अच्छा नहीं हो, और यही वजह है कि बाजार में ये खबर है कि आगे आने वाले वक्त में ग्रोथ उस तरह की नहीं हमें देखने को मिलेगी जो हमने अभी तक देखी।
शशांक सर, जो एसयूवी स्पेस है, क्योंकि वो बहुत स्ट्रांगली परफॉर्म करके गया था पहले, तो अभी उसकी परफॉर्मेंस कैसी है और यहाँ पर टोटल मार्केट शेयर कैसा है प्राइसिंग को लेकर अदरवाइज एसयूवी सेगमेंट में और ओवरऑल मार्केट शेयर?
एसयूवी में अच्छी ग्रोथ रही है। एसयूवी का सेगमेंट करीब बावन इक्यावन फीसद रहा इंडस्ट्री के लिहाज से, और मारुति सुजुकी का ने इस महीने फरवरी में करीब बयालीस हजार तीन सौ गाड़ी एसयूवीज बेची, जो बहुत अच्छा आंकड़ा है। और हमारी बाजार की हिस्सेदारी एसयूवी के सेगमेंट में करीब बाईस फीसद की है, जो गुज़िश्ता साल ग्यारह फीसद थी। ओवरऑल भी हमारा बाजार की हिस्सेदारी बढ़ी है, क्योंकि हमारी जो ग्रोथ रेट है वो जो कॉम्पिटिटर्स है उससे ज़्यादा है। हमारा ग्रोथ रेट नौ फीसद के ऊपर है। इस मजमूई तौर पे अगर आप इस रवा माली साल की बात करें अप्रैल से फरवरी की के, के, के पीरियड में, और कॉम्पिटिटर्स का लगभग आठ फीसद रहा, इसलिए हमारा मार्केट शेयर करीब बढ़ के बयालीस फीसद के करीब हो गया है, जो पिछले साल इकतालीस अशारिया पाँच फीसद था।
हम्म। शशांक सर, अभी ऑर्डर बुक का स्टेटस क्या है? किस साइड पर, कौन से मॉडल्स में हम मैक्सिमम बुकिंग आते हुए देख रहे हैं?
बुकिंग्स में आ, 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 आज दो लाख छह हजार का करीब बुकिंग्स पेंडिंग है। ज्यादातर बुकिंग्स हमारी अर्टिगा, ब्रेजा, डिजायर और ग्रैंड विटारा की हैं। कुछ फ्रॉन्क्स और स्विफ्ट की भी bookings, the next top two models are Fronx and Swift.
तो जी, तो शशांक सर, हमेशा market यही सुनना चाहता है कि अब मारुति क्या करने वाला है, नया लॉन्च क्या है, कैसी पाइपलाइन है, क्या हम देखें यहाँ से आउटलुक आगे का?
देखिए, अगर आप अगले साल की बात करें तो अगले साल ऐसा पेशगोई करी जा रही है कि पैंतालीस लाख से थोड़ी ज्यादा गाड़ी बिकेंगी, और यही आंकड़ा अगर इस साल का जो रवा माली साल है उसमें ये ये अंदाजा लगाया जा रहा है करीब बयालीस लाख दस हजार गाड़ी बिकेंगी। इसका मतलब कि जो ग्रोथ रेट है अगले साल का, उसकी जो पेशगोई है, पेशनगोई है वो करीब चार फीसद के आसपास है, जो अभी के जो ग्रोथ रेट है उससे कम है। बुनियादी वजह दो ही हैं, एक तो हाई बेस है तो बेस इफेक्ट आएगा, और दूसरा ये कि जो करंट बुकिंग और इंक्वायरी लेवल है वो उसमें वो तेजी नहीं देखने को मिल, मिल रही है जो हमें पिछले कुछ दो तीन साल से देखने को मिल रही थी।
हम्म, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया शशांक सर हमारे साथ मौजूद रहने के लिए, नंबर से बातचीत करने के लिए और सभी आउटलुक पर अपनी चर्चा करने के लिए। आशीष, कोई राय आप रखते हो क्या मारुति के स्टॉक पर? आज flat, flat to positive side पर है, क्या करें इसमें?
जी सुमित जी, इनफैक्ट ये हमारे तेजी की तरफ एक ट्रेड जरूर कैरी कर रहे हैं। हम इसको ऑलरेडी हमने सजेस्ट किया था पिछले दो दिन पहले जब इसमें एक बड़ा मोमेंटम बना था, और हमें लग रहा है कोई भी डिप आए तो उसमें खरीदारी करनी चाहिए मारुति में। जो स्टॉप लॉस में मेंटेन करना है वो ग्यारह हजार चार सौ के करीब का एक एसएल मेंटेन करे। हमें लग रहा है ये वेल प्लेस्ड है अपने रिसेंट हाइज निकाल कर बारह हजार तक के जोन पे जाने के लिए।
हम्म, तो मारुति सुजुकी करीब करीब ग्यारह पाँच सौ सत्तासी, पाँच सौ अट्ठासी के जोन्स में भी कामकाज करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। एक ब्रेक का वक्त हो गया है, ब्रेक के बाद लौटेंगे और आशीष हमारे साथ बने रहेंगे, उनसे तो हम आगे बातचीत जारी रखेंगे। साथ ही साथ एक सस्ता ऑप्शन उनसे आइडेंटिफाई करवाते हैं छोटे से ब्रेक के उस तरफ।
आप देख रहे हैं Futures Express और बाजार रेंज बाउंड है, लेकिन बिकवाली है स्मॉल कैप में और थोड़ी बहुत खरीदारी है मिड कैप के अंदर अभी। आशीष सर, अब सस्ता ऑप्शन क्या चुना आपने?
सुमित जी, फार्मा में अच्छा बाइंग इंटरेस्ट बना हुआ है और लॉरस लैब जो कि अब एक रेंज को ब्रेकआउट दे रहा है, एक क्लियरली नंबर्स के बाद इसमें एक अच्छा मोमेंटम बना हुआ है। नंबर्स वाले दिन जरूर गिरा था, बट उसके बाद वहीं पे बेस बनाकर इसमें एक अच्छी बढ़त देखने मिली है। तो इसे हम जो कॉल है उसके थ्रू प्ले करना चाहेंगे। तो 430 वाली जो कॉल है उसमें खरीदारी की सलाह है। ग्यारह रुपए के करीब ये चल रही है, इसमें पोजीशन बनाई जा सकती है। जो स्टॉपर्स में मेंटेन करना है, आठ रुपए का एक एसएल मेंटेन करना और चौदह और सत्रह रुपए के टारगेट के लिए इसमें खरीदारी की सलाह है।
तो लॉरस लैब की 430 की कॉल जिसको आप खरीदारी कर सकते हैं, ग्यारह रुपए पे आ, के आसपास चल रही है। आठ रुपए का एक स्टॉप लॉस रखेंगे, तेरह रुपये या चौदह रुपये इसका पहला टारगेट रहेगा जो कि आप इसमें आइडेंटिफाई कर सकते हैं, और उसके बाद जो दूसरा टारगेट रहेगा सत्रह रुपये के आसपास रहेगा। तो फार्मास्यूटिकल स्पेस की तेज़ी को इनकैश करने की बातचीत यहाँ पर आशीष सर कर रहे हैं। आशीष सर, समय का अभाव, वरना आपसे और बात करते हैं, लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद रहने के लिए और बाजार पर सभी शेयरों पर अपनी राय रणनीति हमारे साफ रखने के लिए। एक ब्रेक का वक्त है, ब्रेक के बाद लौटेंगे और आशीष आपके साथ मौजूद रहेंगे सास बहू सेंसेक्स लेके। नमस्कार।